नमस्कार, मैं हूं निरंजन और आप मेरे साथ देखना शुरू कर चुके हैं China से हिंदी व्लॉग, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं कि यहां आप किस प्रकार से जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, कितना पैसा आपको मिलेगा और कहां से आपको अप्लाई करना है। जो वीडियो का पहला पार्ट है वो है कि यहाँ किस प्रकार की जॉब्स होती हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। पहले पार्ट की बात ये आती है तो देखिए दोस्तों, यहाँ अलग अलग जॉब्स हैं। हर एक प्रकार का इंसान अलग अलग प्रकार की खासियत रखता है, उनकी हर एक क्वालिटी होती है, अलग एजुकेशन होता है। तो यहाँ आप किसी भी दुनिया के देश से एजुकेशन लीजिए, उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बस आप में स्किल होनी चाहिए, उसकी वजह से आप China आ सकते हो। पहला जॉब आता है वो देखिए IT field वालों का, दिमाग वालों का पहले बात करते हैं, फिर डॉक्टर इंजीनियर का, इन सब का बात कर लेते हैं। पहले आता है सबसे पहले जो दिमाग वाले, हम जिसे बोलते हैं कि IT वाले जो लोग हैं, जिन्होंने IT field में बहुत कुछ कर रखा है, उन लोगों के लिए China के दरवाजे हमेशा खुले रहते हैं, क्योंकि टेक्नोलॉजी और इनोवेशन के रूप में China दुनिया में सबसे आगे हैं। यहाँ वो सारी चीज़ें हो जाती है जिनके दुनिया ने अभी ख्वाब भी नहीं देखे हैं। जैसे मैंने आपको दिखाया, यहाँ ड्राइवरलेस बसें हैं, ड्राइवरलेस टैक्सी है और उड़ने वाले फ्लाइंग कार है, वो तो नॉर्मल चीज़ है। तो ये सब चीज़ें नॉर्मल है। तो आप यहाँ आकर के इनको देख सकते हो, आप इनको महसूस कर सकते हो, इन गाड़ियों में बैठ सकते हो। तो सोच लीजिए कि उनका जो टेक्नोलॉजी है वो कितना अच्छा हुआ होगा। तो IT वालों को यहाँ लगभग इंडिया के दो लाख से लेकर के चार लाख तक का पैकेज मिल जाता है। डिपेंड करता है कि उनकी क्या स्किल है, कैसा वो काम कर पाते हैं, ये सब चीज़ें उनके लिए यहाँ पे निर्भर करती है। उसके अलावा हम बात करते हैं जो डॉक्टर साहब है उनकी, तो जो मेडिकल फील्ड वाले लोग हैं दोस्तों, वो यहाँ आकर के मेडिकल में जितना रिसर्च से संबंधित काम होता है वो यहाँ आप जॉब प्राप्त कर सकते हो। इसके बाद में बात करते हैं दोस्तों जो खाने पीने में एक्सपर्ट हाँ, मतलब जो खाना बनाना जानते हैं और China आना चाहते हैं, तो उनके लिए भी इधर दरवाजे खुले हैं दोस्तों। आपको हर काम के लिए दो साल का एक्सपीरियंस चाहिए होता है। आप इंडिया में कहीं से भी अपना दो साल का एक्सपीरियंस ले लीजिए, उसके बाद आप China के आ, आने के दरवाजे आपके लिए खुले रहते हैं। तो दो जो खाने पीने वाले लोग हैं वो यहाँ आकर के दो जगह जॉब कर सकते हैं। एक होता है इंडियन रेस्टोरेंट में और दूसरा होता है यहाँ की फाइव स्टार होटल्स में। China की जो फाइव स्टार होटल्स है उसमें अलग अलग कॉन्टिनेंट के, अलग अलग कंट्रीज़ के यहाँ पे आपको सेफ मिलते हैं। तो आप उन होटल्स में जॉब कर सकते हो। आपका पैसा होता है लगभग इंडिया के एक लाख रुपए से लेकर के इंडिया के ढाई लाख रुपए तक आपको यहाँ पे सेफ को पैसा मिलता है। साथ में आप इंडियन रेस्टोरेंट, जो भारतीय यहाँ पे खाने का जो रेस्टोरेंट होता है उसमें आप काम कर सकते हो। वहाँ का जो मालिक होता है वो हालांकि भारतीय होता है, तो वो आपसे नापतोल करके भारतीय ही मुद्रा में आपसे यूँ समझिए कि आपको बार्गेनिंग करके पैसा देगा, लेकिन जो भी है भारत में आप, आप काम करते हो उसके मुकाबले यहाँ काम करते हो उसमें बहुत फ़र्क है। तो आपको खाना पीना तो फ्री हो गया क्योंकि आप रेस्टोरेंट में रहते हो, वहीं खाना खा लेते हो। रहने की जो बात आती है तो उसका जो आपको अरेंजमेंट है, यहाँ हर एक कंपनी आपको जॉब दे रही है तो वो रहने का भी सिस्टम देती है। बस आपको तो लाइट और पानी का बिल है वो खुद चुकाना पड़ता है। ये यहाँ का ऐसा सिस्टम होता है। वैसे दोस्तों अगर आप चीनी भाषा के जानकार हैं तो आपके लिए यहाँ बहुत सारे जॉब्स अपॉर्चुनिटीज़ रहती है।
साथ में ही काम करने का तरीका भी अलग होता है। साथ में मैं ये भी बताऊंगा यहाँ जो स्टूडेंट्स के जॉब पे आते हैं ना, उनके लिए क्या सिस्टम होता है, स्टूडेंट्स के लिए क्या तरीका है, वो पार्ट टाइम जॉब कर सकते हैं कि नहीं, वो भी इसमें बताऊँगा। जैसे ही आप यहाँ आते हो तो आपको अलग अलग तरीके के वीज़ाज़ के काम करवाने पड़ते हैं, उस पर भी मैं अलग से वीडियो बना के आपको बताऊँगा। तो इसमें ज़्यादा कन्फ्यूज नहीं होना, पैसे की बात करनी है। टीचर कैसे बन सकते हो, यहाँ कौन कौन से टीचर है, तो देखिए यहाँ बहुत सारे टीचर्स आप बन सकते हो। साधारण भाषा में बोले तो आप जिस भी सब्जेक्ट के मर्मज्ञ हैं या फिर जानकार हैं, उसके टीचर आप China में बन सकते हो, क्योंकि यहाँ आजकल बहुत सारे इंटरनेशनल स्कूल खुल चुके हैं जिसमें आपके लिए जॉब अपॉर्चुनिटीज़ खुल जाती हैं। मैं ऐसे कई भारतीयों को जानता हूँ जो यहाँ रसायन विज्ञान के, जैसे केमिस्ट्री बोलते हैं, भौतिक विज्ञान जैसे आप फिजिक्स बोलते हैं, उनके यहाँ शिक्षक हैं, तो आप उनके भी शिक्षक यहाँ बन सकते हो। मैं आपको एक चीज़ सलाह दूंगा दोस्तों, एक भाई होने के नाते, अगर आप इंडिया में हैं, ऐसे ही टाइम पास कर रहे हैं और आप सोच रहे हो कि यार दस पंद्रह हज़ार की नौकरी मिल रही है, इससे तो काम चलेगा नहीं, आप थोड़ा सा अंग्रेजी में बेहतर हैं और थोड़ा सा एक्टिव दोस्त हैं, तो दोस्तों आप China आइए, एक साल की स्कॉलरशिप पे आइए, यहाँ पे आप चाइनीज़ भाषा सीख लीजिए और फिर यहाँ देखिए आपके लिए जॉब के ऐसे ताते लग जाएंगे कि आप सोचोगे कि वास्तव में भाई वारे न्यारे हो गए, मज़े हो गए। तो आप यहाँ आकर के चाइनीज़ भाषा सीख लीजिए, क्योंकि आप हिंदी भी सिखाओगे तो सिखाओगे किसको? उन लोगों को सिखाओगे जिनको दूसरी भाषा भी नहीं आती है। यहाँ China में केवल चाइनीज़ भाषा को, अपनी मातृभाषा को यहाँ वैल्यू दी जाती है। वहाँ जो हमारी हिंदी को परमप्रिय भाषा हम राष्ट्रभाषा के रूप में जानना चाहते हैं, लेकिन उसको भी एक राष्ट्रभाषा का दर्जा देने के लिए कईयों के पेट में मरोड़े आते हैं। तो दोस्तों बात यही है कि जब देश की एक भाषा होती है ना, तो उसके साथ लोगों का एक जुड़ाव होता है और उसके लिए लोग बहुत कुछ करने को तैयार होते हैं। तो China में आकर के आप यहाँ की चाइनीज़ भाषा सीख सकते हो, उसके बाद आप अध्यापक बनिए, आपको बहुत अच्छा पैसा मिलेगा। अंग्रेजी के शिक्षक बनते हैं तो आपको इंडिया के लगभग एक लाख सत्तर हज़ार से लेकर के आपको लगभग ढाई लाख रुपए तक का खर्चा यहाँ पे मिल जाता है, पैसा मिलता है। साथ में रूम मिलता है, आपको रहने को मकान मिलता है, खाना पीना खुद को करना है, बस बिजली का बिल खुद को देना है, पानी का बिल खुद को देना है, बल्कि आपको मकान बहुत अच्छा मिल जाता है। साथ में एक महीने की छुट्टी मिलती है बारह महीने में, और आप अप डाउन के लिए फ़्लाइट का टिकट में मिलता है। यही सेम चीज़ें होती है आप दूसरे टीचर के साथ, बस उनमें हालांकि थोड़ा पैसा कम होता है। योगा टीचर आप बनते हो, उसकी भी अच्छी salary होती है। कई लोग जो फ्रेशर यहाँ पे आते हैं उनको यहाँ पे सात हज़ार से आठ हज़ार आरएमबी मिलता है। तो मैं दोस्तों बता दूं, बारह रुपये का एक आरएमबी होता है, जो China की करेंसी है ना, वो बारह रुपये की बनती है। तो वो आपको यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ मिलती है। तो यहाँ सात हज़ार से लेके आठ हज़ार आरएमबी से शुरुआत होती है योग के शिक्षक की, और उसके बाद में लगभग वो पंद्रह हज़ार और बीस हज़ार आरएमबी के करीबन यहाँ के योग शिक्षक होते हैं। तो समझिए कि इंडिया के लगभग आप यूँ समझिए अस्सी नब्बे हज़ार से शुरुआत करते हैं और फिर लाकर वही दो लाख के करीबन, ढाई लाख के करीबन आप पहुंच जाते हैं। तो योग शिक्षक भी आप बन सकते हैं, बस आपके आ, आपकी भाषा शैली अच्छी होनी चाहिए, थोड़ा पोस्चर अच्छे होने चाहिए, साथ में आपको थोड़ा रिस्क टेकिंग आपके जिगर में होना चाहिए, क्योंकि देखिए आप विदेश में बैठे हो और रिस्क और करेज ये दोनों होना ज़रूरी है। कई लोग बोलते हैं यार मैं ड्राइवर बहुत अच्छा हूँ, मैं ये हूँ तो वो हूँ, ऐसे जो जो टाइप सी के काम होते हैं ना, वो टाइप सी वाले काम को इधर ये लोग वीज़ा नहीं देते हैं दोस्तों। कहने का मतलब यह है कि जो सामान्य काम है जो चाइना के लोग कर सकते हैं, वो काम के लिए ये बाहर से लोग इंपोर्ट नहीं करते हैं। जैसे हमारे गल्फ़ कंट्री में क्या होता है, आप लेबर क्लास के लिए यहाँ से चले जाते हो, ड्राइवरी उधर कर लेते हो, गार्ड की नौकरी कर लेते हो, लेकिन ऐसा काम के लिए इधर के लोग ही पर्याप्त है, इनके पास मैन पावर बहुत है। हालांकि ऐसा होता है कि चीन के जो कंपनीज़ हैं उनको अगर बाहर का कॉन्ट्रैक्ट मिलता है तो वो अपने ही नागरिकों को वहाँ पे मजदूर के तौर पे लेके जाते हैं और वहाँ जॉब्स देते हैं उनको। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पे आप आइए, आपके लिए बहुत सारी जॉब्स और भी होती है जिन जॉब्स में आप अपना हाथ आजमा सकते हो। भारतीय होने के नाते आप यहाँ आकर के अपने आयुर्वेद का टीचर बन सकते हो, साथ में आप योग का टीचर बन सकते हो। आगे बताऊंगा किस प्रकार से आपको जॉब्स मिलती है, जॉब्स कहाँ पे आपको अप्लाई करना पड़ेगा या फिर अपॉर्चुनिटीज़ कैसे मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हैं बहुत सारे लोग हैं, उनको भी मैन पावर की आवश्यकता होती है, एक भारतीय बंदे की आवश्यकता होती है जो उनको हेल्प कर सके, तो वो भी आप यहाँ कर सकते हो। इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस भी आप यहाँ कर सकते हो, क्योंकि चाइना पूरी दुनिया के लिए फैक्ट्री है, यहाँ से बहुत सारा सामान है वो बनाया जाता है। तो कुछ लोग सोचते हैं कि हम अप्लाई कहाँ करें, तो दोस्तों एक जो लिंक्ड इन करके एप्लीकेशन है या वेबसाइट मानिए, उस पर आप अगर अप्लाई करते हैं तो आपको आईटी, मेडिकल और इनसे संबंधित जो ए लेवल की जॉब्स होती हैं वो सारी चीज़ है वहाँ पे आपको मिल जाती है। वहाँ से कंपनी आपको हायर करती है। लिंक्डइन है वो एक इंटरनेशनल वर्जन भी है, एक चाइनीज़ वर्जन भी है, तो आप कोशिश करिए चाइना वाले पे भी अपना जो चाइनीज़ में है उसमें अपना प्रोफाइल बना लीजिए। साथ में आपको एक वेबसाइट होती है जिसे बोलते हैं jobsinchina dot com और डॉट सी एन, ऐसी वेबसाइट है, उस पर भी आप जब जाते हैं और विजिट करते हैं तो आपको अलग अलग अपॉर्चुनिटीज़ वहाँ भी मिलती है, जिसमें अलग अलग कई क्वालिटीज़ है, कई फील्ड्स हैं जिनका नाम मैं शायद नहीं ऐड कर पाया हूँ, तो आप वो चीज़ कर सकते हो, वहाँ पे आप विजिट करके उसको प्राप्त कर सकते हो। साथ में जॉब का एक और तरीका वो है कि आप अपने किसी यार दोस्त सगे संबंधी जो आपका चाइना में रिलेटिव या कोई भी फ्रेंड है वो आपको रिकमेंड करे, क्योंकि चाइना आने के लिए आपको पहले वीज़ा चाहिए और उसके बाद आप चाइना आ सकते हो। अगर आप गलत तरीके से चाइना आते हो और पकड़े जाते हो तो आप पहले तो जेल जाओगे, उसके बाद में आप लाइफ टाइम के लिए डिपोर्ट कर दिए जाओगे, दोबारा चाइना कभी भी वर्क के लिए नहीं आ सकते हो। ये यहाँ का रूल है। तो वीज़ा के लिए बहुत लीगल वे में आपको आना आवश्यक है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पे स्टूडेंट्स वीज़ा पे भी आ सकते हो और कई यूनिवर्सिटीज़ और हर प्रोविंस का अलग अलग रूल होता है।
जिस प्रोविंस में आप होते हो वहाँ की यूनिवर्सिटी अगर आपको अलाउ करती है स्टूडेंट वीज़ा पे काम करने को, तो आपको वहाँ स्टूडेंट वीज़ा पे भी आप काम कर सकते हो। तो इस प्रकार से इस जानकारी को अपने यार दोस्तों में, परिवार में सबके साथ फैला दीजिए और उनको भी निमंत्रण दीजिए China में आने का और इधर जॉब करने का। अच्छा पैसा कमाइए और बढ़िया काम करिए, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। आपको और कोई समस्या होती है मुझे कमेंट में लिखिए, मैं आपको रिप्लाई करूँगा। और कुछ ऐसा सब्जेक्ट रह गया हो जिस पे मैं नहीं बोला हूँ तो वो भी आप मुझे बता सकते हैं, मैं उसका भी जवाब दूंगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले एक वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, जय हिंद।